अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम पढ़ने जा रहे हैं changing the end of a story activities कैसी होंगी, और अगर हम किसी कहानी का एंड छोड़ दें और स्टूडेंट को कहें कि वो एंड खुद लिखें तो उसके लिए हमें पहले क्या प्रिपरेशन करनी पड़ेगी, स्टूडेंट को क्या चीज़ें आनी ज़रूरी हैं और उससे बच्चों को क्या फ़ायदा होता है। So ending of a story होती क्या है, ये उसका फिनाले है। डेफिनेटली अगर किसी भी कहानी का कोई फिनाले या एंडिंग पॉइंट ना हो तो कहानी में भी एक रैंडम इवेंट होंगे और उसमें कोई सीक्वेंस नहीं होगा और उसको पढ़ने का बिल्कुल भी मज़ा नहीं आएगा। सो क्लाइमैक्स के बाद जो एंड होता है किसी भी कहानी का, it is suppose to be very satisfactory और वो आपके अंदर क्यूरोसिटी जो है जगा सकता है या आपको हैरान कर सकता है। तो ending it's very very important. वो कहानी जो हम शुरू करते हैं और उसके अंदर जो प्लॉट होता है, जो हम शुरू में बताते हैं कि जनाब ये वो प्लॉट है जहाँ से कहानी शुरू हो रही है, मिडल में वो प्लॉट डेवलप होता चला जाता है, उसमें कैरेक्टर्स आते हैं, एक्साइटमेंट आती है, डेफिनेटली उसने एंड में जाकर रिजॉल्व होना है। कैसे होना है ये कहानी बताती है। तो एंड इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. तो बच्चों को हम एक एक्साइटिंग और बहुत ही इंटरेस्टिंग एक्टिविटीज़ करवा सकते हैं लैंग्वेज की, जिसमें हम उन्हें एंड ना बताएं और बच्चों को कहें कि फिनिश मी स्टोरीज़, इसको थ्रू फिनिश मी स्टोरीज़ के थ्रू आप इसे खुद एंड अप करें। These are very important and creative analytical skills. बच्चे जो हैं ना सिर्फ कहानी पढ़ते हैं, उसका मिडल पॉइंट देखते हैं, उसके बाद वो एनालाइज करते हैं कि इसका प्रोबेबल एंड क्या हो सकते हैं या क्या होना चाहिए। क्या करें आप एज अ टीचर? सबसे पहले आप अपनी क्लास में जाने से पहले जो भी आप कहानी चूज़ करना चाहते हैं उसका शॉर्ट वर्जन, या अगर वो कहानी शॉर्ट है तो उसको चूज़ करें। देख लीजिए कि उस कहानी की लेंथ कितनी है, आपकी क्लास की उम्र के बच्चे कैसे हैं, आ, कितनी बड़ी कहानी आप उन्हें सुना सकते हैं या उनके लिए मुनासिब है, एज अप्रोप्रिएट है, आप किस किस्म की आपको इलस्ट्रेशंस की या डिटेलिंग की ज़रूरत है आ, जो आप बच्चों को बताएंगे, जिससे बच्चे अपनी प्रेडिक्शंस को जो है फोरकास्ट कर सकेंगे, कहानी के एंड को लिख सकेंगे। आ, साथ ही साथ आप एक रूब्रिक भी बना सकते हैं जिसको आप बच्चों को दे सकते हैं कि आप जब मार्किंग करने जाएंगे कि उन्होंने कैसी एंडिंग लिखी तो उस मार्किंग का क्राइटेरिया क्या होगा, इसी को हम रूब्रिक कहते हैं। और उसको सामने रखते हुए बच्चे अपनी कहानी बनाएंगे, चेक करेंगे कि उन्होंने कैसे लिखी और फिर आप उसकी बाद में मार्किंग करेंगे। आ, सबसे पहले हम एक्टिविटी शुरू कराने के साथ जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये बताते हैं कि प्रेडिक्शन की कैसे जाती है। अब फॉरकास्ट करने को बताया जाएगा, क्लास में सिखाया जाएगा, उसके प्रिंसिपल्स बताए जाएंगे, बताया जाएगा इन्फरिंग में और प्रेडिक्शंस में क्या फ़र्क है और क्या क्या चीज़ें देखते हुए हम प्रेडिक्शंस कर सकते हैं, क्या क्या चीज़ें देखते हुए हम इन्फर कर सकते हैं, हमारे पास किन फैक्ट्स और फिगर्स और एविडेंसेस का होना ज़रूरी है जिस पे इन्फ्रेंसेस बनते हैं, how they are different. उसके बाद आप बच्चों को कुछ स्टेटमेंट दिखा सकते हैं, एग्जाम्पल दे सकते हैं जिससे स्टूडेंट्स को समझ आ जाए। आप।
अगली जो इम्पॉर्टेंट स्टेप है वो ये है कि स्टूडेंट क्लास के अंदर बावाज़ बुलंद उस कहानी को पढ़ें। एक दो तीन स्टूडेंट से आप वो कहानी पढ़वाएँ आ, और वो स्टूडेंट को आ, इस पॉइंट पे छोड़ दें मिडल पे लाके कि जहाँ वो प्रोडिक्शन करें कि अब इनका मिडल क्या होगा, ये कैरेक्टर्स अब क्या करेंगे, आ, इनकी मोटिवेशन क्या है, और फिर वो इसकी एंडिंग की तरफ प्रिडिक्शन कर सकें या इन्फर कर सकें कि ये फैक्ट्स एंड फिगर्स के होते हुए, इन इवेंट्स के होते हुए क्या प्रोबेबल इन्फर कर सकते हैं कि एंडिंग क्या है। द नेक्स्ट स्टेप इज़ कि बच्चों को कहानियाँ दें और उन्हें कहें कि इस कहानी का एनालिसिस करें कि इस कहानी में क्या चीज़ें चल रही हैं, क्या रिसोर्सेज कैरेक्टर्स के पास मौजूद हैं, वो कहाँ पे मौजूद है, आ, किस किस्म की सिचुएशन में मौजूद है, क्या फैक्ट्स हैं जिसके थ्रू वो आसानी से मिडल और कहानी के एंड को प्रिडिक्ट कर सकें या इन्फर कर सकें। इन बिटवीन आपको क्या करना है एज अ टीचर, आपको अपनी कुर्सी से उठना है, बच्चों में घुलना मिलना है, उनकी स्टोरीज़ का मिडल और एंड, उनकी प्रेडिक्शन इन्फ्रेंसेस को चेक करना है, उनकी वोकैबुलरी को चेक करना है, ये देखना है कि वो नॉलेज कैसे अप्लाई कर रहे हैं, और साथ ही साथ आपने उनको अप्रिशिएट करना है whatever they are doing. Then support children के uh, वो अब अपनी कहानी का एंड क्रिएट करें स्टोरी एनालिसिस के बाद। पहला पार्ट बच्चों को ऑलरेडी पता है कि कहानी कहाँ से शुरू हुई थी। आप मिडिल पार्ट का उनको आ, कुछ अंदाज़ा दीजिए, कुछ क्लूज़ दीजिए। आप उसके लिए ग्राफिक ऑर्गेनाइजर्स जो हैं वो बना सकते हैं जिस पे इंफॉर्मेशन लिखी हो, वोकैबुलरी लिखी हो, सेंटेंसेस लिखी हो, ताकि बच्चे अपना लॉजिकल प्रेडिक्शन कर सकें लॉजिकल ऑर्डर में। लॉजिकल ऑर्डर में प्रेडिक्शन करने के लिए यहाँ पे बहुत ही आसान वर्ड्स लिखे हैं, ये आपने मैथ्स में भी पढ़े होंगे एक्टिविटीज़ में। Character A will do this and then at the end he or she will be like this. So कुछ कैरेक्टर्स ऐसे होते हैं कि जब वो ये करते हैं तो वो काम कॉज और इफेक्ट आपको क्लियरली नज़र आना शुरू हो जाता है, तो वो उसको सामने रखें। जब वो अपना एंड लिख लें तो अपने दोस्तों को दिखाएं, दोस्त उनकी रूब्रिक देखें, रूब्रिक देखने के बाद अपना पीयर रिव्यू करें और अपनी अच्छी राय उनको बताएं कि वो कैसे इसको इम्प्रूव कर सकते हैं। दोस्तों की राय और रूब्रिक को सामने रखते हुए बच्चे सेल्फ असेसमेंट कर सकते हैं कि उन्होंने कैसा लिखा और जो उन्होंने बाकी लोगों का पढ़ा उनसे उनका काम कैसे डिफरेंट था, कैसे डिफरेंट लोगों के काम में क्या बेहतर पॉइंट थे जो वो इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं। और उसके बाद आप उनके काम को, उनकी एंडिंग को शोकास्ट कर सकते हैं, उनको दिखा सकते हैं, आ, उनका डिस्प्ले कर सकते हैं। इंटरनेट एक बहुत ही अच्छा ज़रिया है, टेक्नोलॉजी के थ्रू भी हम आ, जो हमारे पास वर्चुअल क्लासरूम ब्लैक बोर्ड्स होते हैं उसके ऊपर भी डिस्प्ले कर सकते हैं बेस्ट स्टोरीज़ का, जिसके थ्रू बच्चे आ, बहुत ही अप्रिशिएट होते हैं जब उनका काम डिस्प्ले किया जाता है।